एक सिरेल किलर अलग-अलग फैमिली की मदर के साथ अफेर करकर उन्हें टारगेट करता है एसे एक फैमिली को उसने टारगेट किया पर हमारे मेन कैरेक्टर को उस पर शक चला जाता है अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारी मूवी देखेंगे अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बीना किसी तरीके एक्स्पनेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन कैरेक्टर डेविड को देख सकते हैं सुबा उने पर लोग जिस तरीके से सब नॉर्मल सी चीजे करते हैं यही सब डेविड नहीं की पर आज बाहर जाने के लिए रेडी हो रहा था घर में एक फैमिली के साथ उसके हम फोटोस देखते हैं पर जब वो घर से निकला तब हम घर में सब के डेट बॉडिस देखते हैं डेविड एक सीरियल की लेर है इस फैमिली की मदर के साथ उसने शादी की थी और अब बहुत दिनों बाद उन्हें मार कर वो चला किया पुलिस इन्वेस्टेशन की जाती है पुलिस से हमें पता चलता है कि डेविड ने बहुत बार किया हुआ है उनके पास डेविड की कोई भी आइडेंटीटी नहीं डेविड की चो फोटोस थी वो भी अपने साथ लेकर गया वो हमेशा कैश पेयमेंट करता है तो उसकी आइडेंटीटी पाने का उनके पास कोई भी वे नहीं था अब कुछ दिन बीच जाते हैं और सुपर शॉप में डेविड सुजैन से मिलता है सुजैन का बेटा शॉण कुछ लेने की जित कर रहा था पर डेविड है देखकर कहता है कि तुम्हें अपनी मदर की सुननी चाहिए अगर तुम लाइफ में लड़कियों की सुनोगे तो लाइफ में तुम्हारा बहुत बेनिफिट होगा डेविड के बाद सुजैन को बहुत ही अच्छी लगी वो डेविड की रिंग देखकर उसे खहती है तुम्हारी वाइफ बहुत ही लगी होगी ये रिंग सिर्फ डेविड सिंपधी पाने के लिए यूज़ करता था उसने का मेरी वाइफ का अभी अभी एक साल पहले एक्सिडेंट हो गया मैं उसी की याद में रिंग पहनता हूँ सुजैन को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है इसके बाद पार्किंग लॉट में सुजैन ने डेविड को पीजा के लिए पूछ लिया इसके बाद six months गुजर गए थे और six months में डेविड और सुजैन एक दूसरे के करीब आ गए अब इन्होंने शादी करने का भी decide कर लिया था सुजैन के दो छोटे बच्चे और एक बड़ा बेटा माइकल है माइकल अपने स्कूल में बहुत ही जादा trouble create करता था तो इस वज़े से उसे military school में भेज़ दिया था अब वो अपनी holidays के लिए वापस आया माइकल की बच्चपन की girlfriend थी जिसका नाम था केली ये उसे देखकर बहुत ही खुश थी माइकल ने उसे बुचा कि डेविड कैसा है वो अब तक डेविड से मिला नहीं था को लेकर बहुत कुश थी वो अपने friends से बुच्चती है क्या मैं जलबाजी तो नहीं कर रही friends ने कहा तुमें एक दुसरे से बहुत प्यार करते हो इसमें कोई भी जलबाजी नहीं Suzanne की friend जाय कि रियल स्टेट में काम करती थी डेविड के पास आजकल जॉब नहीं तो यह जॉब उसे उदे देती है पार्टी में डेविड ने माइकल से कहा कि मेरे साथ basement में चलो मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हो डेविड ने दो covers को बन करकर रखा था माइकल से कहता है कि मैं कारपेंटर बनना चाहता हूँ इसी वज़े से चीज़े करता हूँ उसने फिर subject change करकर का कि family मेरे लिए बहुत important है मैं नहीं चाहता कि हम कभी भी एक दूसरे से दूर जाए वो माइकल के साथ अच्छी relationship चाहता है उसने माइकल से कहा यह सब वो अपनी मदर पर गुस्सा होकर ही कह रहा था डेविड ने सुज़ेन को समझाया कि मैं उसे और एक चांस देना चाहिए अगली दिन डेविड फिर माइकल की स्कूल में जाता है माइकल ने पहले वहाँ पर जगड़े किये थे इस वज़े सो बैंड था गुसे में डेविड उसके पास आता है उसका गला दबा कर उसने उससे रिमोट छीन लिया उससे वोईस कम रखने के उसने वार्निंग दी माइकल और के लिए स्विमिंग पूल में एक साथ है इक दूसरे को किस कर रहे थे इस सब डेविड ने देखा और सुजेन से बात करता है कहता है कि इस सब इनका करना ठीक है ये एज इन सब के लिए सही नहीं होती है सुजेन ने कहा कि तुम्हें भी जरा मौडर्न बनना चाहिए इस तरीके से तुम नहीं सोच सकते है टीनर करते हैं बातों बातों में माइकल को बता चला कि डेविड के फैमिली का एक्सिडन्ट हो गया था इसी वज़े से उसके लिए फैमिली बहुत इंपोर्टन्ट है सुजेन कहे थी कि हमारा फैमिली एक्स्पिरियंस अच्छा नहीं था वो माइकल के फादर के बार में बात कर रही थी पर माइकल कहता है सिर्फ फादर की इसमें गल्ती नहीं थी यहीं बात करते करते माइकल के फादर यहाँ पर आ गए वो वीकेंड के लिए सब बच्चों को लेकर जा रहे थे माइकल की अपनी फादर से नहीं बनती तो बाहर भी नहीं जाता सुबह सुजैन से मिलने के लिए उसकी नेबर आई हुई थी नेबर ने कहा कि मैंने डेविड जैसे आदमी की फोटो ये टीवी पर देखे पुलिस उसके वारे में बात करे रही थी पुलिस ने डेविड की स्केज बनवाई थी और इस सीरियल किलर से दूर रहने के लिए कहा हुआ था ये सब बात सुजैन को बहुत ही हसी आई और अपनी नेबर को सीरिसली नहीं लेती हसकर ये बात उसने डेविड से भी कही ये सारी चीज़े माईकल सुन रहा था आज काम पर जाते वक्त डेविड इस नेबर को देख कर जाता है डेविड ने माईकल को आज लंज के लिए बोला है उसे कहता है तुमारी मदर से में शादी करने वाला हूँ तो क्या तुम मेरे बेस्ट मैन बनोगे तुमारे मदर को बहुत अच्छा लगेगा माईकल भी इसके लिए मान जाता है डेविड ने कहा कि मेरी बेटी अगर जिन्दा होती तो आज 11 साल की हो जाती अपने बेटी का नाम उसने लिसा बता है पर प्रिवेसली माईकल को उसने मिशेल बोला था माईकल कोई बात अजिब लगी पर डेविड करता है उसका नाम लिसा मिशेल था एक दिन नेवर के डोर पर नौक आई वो देखने के लिए गई तो बहाँ पर कोई भी नहीं था गर में आने के बात उसकी बिली चिलाने लग गई थी उससे देखने के लिए गई तो उसके पीछे माईकल था माईकल उसे बेस्मेंट के स्टेज से नीचे गिरा कर मार डालता है एक दिन माईकल और केली रूम में थे यह दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब ही डेविड बाहर से देख रहा था केली को इस बात से बहुत ही अनकमफ़टेबल लगा और वो घर पर चली जाती है माईकल डेविड से बुछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे थे डेविड ने कहा कि मैं अभी अभी घर पर आया और मेरी रूम में जा रहा था डिनर के बगक डेविड और सुजान माईकल से गए थे तुमें केली की इतनी जादा पास नहीं जाना चाहिए लोग उसके बारे में गलत समझेगे माईकल डेविड से गएता है तुमें भी मेरी मदर के साथ नहीं रहना चाहिए था इनकी आगे बात हो पाती तो यह Michael के फादर बहुत ही गुसा होकर घर में आये वो David को धमकाते हैं कभी भी मेरे बेटे को हाथ मत belki ना डेविर ने Sean को previously hurt के था इस वजे से Michael के फादर बहुत ही जाधा गुसा थे वो पहरने वाले थे पर Michael उन्हें रोक लेता है 12 आने के बाद Michael के फादर ने उसे पूछा, तुम उसे बात क्यों नहीं करें, मैं तुम्हारे साथ भी टाइम स्पेंट करना चाहता हूँ, Michael भी इसके लिए हा कहता है, सुजन को पता ही नहीं था कि डेविड ने शौन को हाथ लगा है, यह दोनों फिर शौन के पाज आते हैं और डेविड उसे सौरी कहता है, उसने कहा, मैं इस फैमिले में नया हूँ, तुम्हें कुछ मिस्टेक्स करूँगा, पर आपको मुझे माफ करना पड़ेगा, सुजन डेविड को वार्निंग दे देती है, कि कभी भी किसी को भी हाथ मत लगाना, यह उसे सही नहीं लगता, जैसे गया में पता है, कि आज कल डेविड सुजन की एक फ्रेंड जिसका नामे जैकी, उसके साथ रियल इस्टेट के आफिस में काम कर रहा था, जैके नहीं उसे का, तुम्हें सैलरी देने के लिए हमें तुम्हारी आइडेंटिफिकेशन लगेगी, इस सब कुछ तुम पर डेविड फिर गुस्सा आओकर वहाँ से चला जाता है, एक दिन सुजन जरा बाहर गई थी, तो माइकल के फादर उसे मिलने के लिए घर पर आए, उस राज जो भी हुआ था, इसलिए उन्होंने डेविड से माफी मांगी, फादर डेविड से गयता है, मैंने तुम्हा नाम का कोई भी नहीं था, यह सब सुनने के बाद डेविड डिरेक्ली उन पर हमला कर देता है, उन्हें मार कर डेविड ने उसे बेस्मेंट में छिपा दिया, सुजन ने डेविड को कॉल लगया और कहा कि माइकल के फादर मिलने के लिए आने वाले है, डेविड ने कहा कि उसके बाद वो कायब हो गया, उसे बात बहुत ही अजीब लगती है, सुजन से उसने पुछा, तुम उसके बारे में जानती क्या हो, सुजन कहती कि मैं आज कल बहुत ही खुश हूँ, वो डेविड पर डाउट कर करें सारी चीज़े खोना नहीं चाहती, उसने फ्रेंड से का, मेरी खुशी में ही तुम सब लोग खुश रहो, जैकी अब तक इस बात को जाने देने के लिए रेडिय नहीं थी, वो और भी इन्वेस्टिकेशन करने का डिसाइड करती है, आज माइकल और सुजन को लगता है कि माइकल के फादर आये ही नहीं, सुजन ने आकर माइकल के फादर के फोन से उसे मैसेज कर दिया था, कि उबीजी है और आज आ नहीं सकते हैं, थोड़े दिनों में पुलिस को पता चल गया कि नेवर की डेथ हो गई है, उन्हें लगा था कि स्टेर से नीचे गिर कर उनकी डेथ हो गई, इसके बारे में डेविड जब किसे से बात कर रहा था, तो माइकल ने सुन लिया, माइकल रियलाइस करता है कि डेविड को सिर्फ पता चला कि उसकी नेवर की डेथ हुई है, पर यह नहीं पता चला था, तर बात में कुछ और बताया, कि तुम बहुत जादा सोच रहे हो, वो चाहती थी कि माइकल कोई भी ट्रबल क् ताकि वो उसके पास से रह सके डेविड आगर कहता है कि थोड़े टाइम के लिए में जरा बहर जा रहा हूं डेविड के जाने के बाद माइकल डारेकल उसके रूम में आ गया के लिए उसे मना कर रही थी पर माइकल को डेविड के बारे में और भी इनफॉर्मेशन चाहिए थी थोड़ी दर में अचानक से डेविड फिर से वापस आ जाता है केली और माइकल घर में छुप गया है डेविड नोंने आसपास जुनने की बहुत ही कोशिश किये और बहुत चाला किसे यह फिर से स्विंग पूल के पास आ गया है डेविड समझ गया था कि पहले दोनों घर में ही थे माइकल को भी लगता है कि शायद ओ ऐसे डेविड पर शक कर रहा है डिनर के बाद डेविड माइकल के पास आया उसे कहता है शायद हम दोनों में दूरी आ रही है अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं तुम्हें फिर से मिलिटर स्कूल में भेज दूँगा माइकल फिर से डेविड पर शक करने लग गया वो राद में लापटॉप पर पुलीस की वेबसाइट चेक करता है उसमें उसने डेविड की स्केज देखिये सर्च हिस्ट्री में अल्री डेविड ने इस साइट को चेक करकर रगा था तो ये भी बात बहुत ही सस्पिजियस थी देखकर केली से एता है शायद तुम दोनों का जगडा हुआ है तुम भी अब इस फैमिली का पार्ट हो तुम्हें हम सब का ख्याल रखना चाहिए डेविड केली को अलग नजरों से देख रहा था उसे अंकमफ़टेबल लगा और वहां से चली जाती है बहुत दिनों से मा का मोबाइल बजने लग गया डेविड डर जाता है इसको जल्दी से कट नहीं कर पाता माइकल ने अपने रूम से बेस्मेंट से आवाजारी ये नोटिस किया वो नीचे बहुचता है तो डेविड हॉल में था उसे लगा कि शायद डेविड का मोबाइल बज रहा होगा पर डेविड की फोटो निकालता है रात में सुजन कुछ घंटों के लिए जरा बाहर के माइकल जब शावर ले रहा था तो डेविड ने उसके मोबाइल से उसकी इमेज डिलीट कर दिये माइकल ने डेविड को उसके रूम से बाहर आते होए देख लिया था ये सब आकर माइक कर दिया जैक्यो को अपने घर के बाहर को आवाज आई स्विंग पूल में उसके एक चदरी पड़ी हुए थी उससे निकाल रही थी तब ही डेविड पीछे से आता है पानी में डुबा कर उसनों से मार दिया थोड़ी दिर में सुजन घर पर वापस आई उसका तोड़ा सर देना पर बाहर निकलाओंगा बेस्मेंट में उसने डेविड का लॉक किया हुआ कबर्ट चेक किया उसमें उसे अपने फादर की बैग मिली फादर का फोन भी पड़ा हुआ था डेविड के अचानक से नीन खुल जाती है वो नीचे चेक करने किला है यह लाइट देखकर क केली माइकल को कॉल करने वाली थी पर उसकी बैटरी खतम हो जाती है माइकल बेस्मेंट में फ्रीजर को नोटिस करता है उसने देखा तो डायर्गल उसके फादर की बॉड़ी उसमें थी वो बहुत ज़्यादा डर गया तभी केली बेस्मेंट के उपर से उसे आवाज लग करा है सब कुछ आवाज सुनकर सुजैन की नीन खुलके वो बुछती के सब चल कह रहा है डिवीड कहता है मुझे लगा था कि फैमिली मेरे लिए परफेक्ट है पस सब कुछ गडबड होके तुमारा बेटा मुझ पर शक करने लग गया अब मुझे तुम सब को मारना वो सुजैन की पीछे उसे मारने के लिए भागा माइकल बहुत ट्राय करता है और फाइनल यो बेस्मेंट से बाहर निकला सुजैन भाग कर बातरूं में चिप गई थी डिवीड इसका दर्वाजा तोड़ देता है दर्वाजा तोड़ते हुए उसका सीशा नीचे गिर गय वो नीचे आती है और सब एक दुसरे को गले लगाते है तभी डिवीड फिर से उनके पास आ गया वने मारने वाला था पर जल्दी से स्टेर्स लेकर एटिक में आके इस स्टेर्स को माइकल बन कर रहा था पर डिवीड इसे रोक लेता है वो भी उनकी पीछे-पीछे उपर आ गया डिवीड और माइकल की फाइट होती है एटिक की वूड को मोल लगा हुआ था सुजैन और के लीइससे नीचे गिर जाते है डिवीड नीचे जाकर उसे मार देता तो भी माइकल फिर से उपर उठकर उसे जोर से बाहर पटकता है वो देखता है कि क्या डिवीड राइटली हस्पिटल में देखते हैं वो बुचता है कि मैं कहा हूँ सुजैन ने कहा कि एक मन से तुम कोमा में थे उसने बुचा कि डेविड का क्या हुआ सुजैन कहते है कि पुलिस के आने से पहले वो भाग गया था अब इसके बाद एक नए हुलिय में हम डेविड को फिर से सुपर शॉप में देखते हैं जिस तरीके से हो सुजैन से मिला था उसी तरीके से किसी और लड़की से हो मिल रहा है इतना सब कुछ करने के बाद भी हो भाग गया था यही पर यह मूवी एंड हो जाती है यह मूवी इसी टाइब के एक सिरेल किलर सी इंस्पायर थी है जिसका नाम था जॉन लिस्ट जॉन लिस्ट ने विए बहुत सारे लोगों को मारने के बाद एक स्टेबल लाइफ हो जी रहा था पर बाद में पुलिस